हेलो फ्रेंड स्वागत अब सभी का हमारे यूट्यूब चैनल स्टी ट्यल में आज हम बात करेंगे यूपी टेट यूम सी टेट दोहजार उन्नीस प्रेया और भाग एक जो की कॉफी इंपॉर्टेंट यह वही कुछिशन है जो एक्साम में पूछे जा चुके हैं जिसमें ह वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को शेर जरूर करना जो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे जिससे उन्हें लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिलती रहे तो चलिए शुरू करते हैं आज का पहला कुईस्चन साथ में आप विसाल्व करत अच्छा से नहीं है चार आप्शन फ्रेंड आपकी सामने है सो फ्रेंड यहां पर राइट आप्शन होगा ऑप्शन भी यहनी गरीबी कम करना ठीक है क्या कि धारलिये विगास यों कांगश के थैलों का प्रयोग प्रयावरलिये सुरच्चा के सकारात्मक पहलों से है जबकि गरीबी कम करने से प्रयावरल्पन नकारात्मक यों सकारात्मक दोनों प्रभाव पढ़ते हैं साथी दूसरे त्रिष्ट कोड से देखा जाए तो गरीबी का प्रयावरल से अप्रत्यच संबंद है जबकि धारलिये विगास कागश के थैलों का प्रयोग यों वत अनु कूलन का प्रयावरल्पन से प्रत्यच संबंद है जबकि धारलिये विगास के थैलों का प्रयावरल्पन नेश्ट कूश्यन है भारत में प्रयावरल्पन प्रयावरल्पन प्रत्यच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् जो कि भारत में 1986 में पारित हुआ था ये संपूल भारत में लागू है ये सारे कोजिशन वहीं है जो पूछे जा चुके हैं एक्जाम में friend सो नेश्ट कुछिशन है प्रया वरण किस से बनता है यहां पर राइट आप्शन होगा आप्शन डी यानि उभ्योगत सभी से जीविये घडकों से भू आकरती घडकों से यो अजयो घडकों से मिलकर प्रया वरण बनता है फ्रेंड ध्यान दीजिएगा चले नेश्ट कुछिशन है धाड़ी विकास किसकी उप्योग के संदर में अंतर पिड़ीगत समवेधन शीलता का विशे है यहां पर राइट आप्शन होगा आप्शन है प्राकृतिक संसाधन धाड़ी विकास विकास की वो धाड़ा है जिसके तैट वर्तमान की और शक्ताओं के साथ भविश की और शक्ताओं को भी ध्यान में रखा जाता है जिसे धाड़ी विकास प्राकृतिक संसाधनों के उप्योग के संदर में अंतरपीडीगत यानि समवेदन शीलता का बिसे है सुने कुस्ट है कि प्रया और दिवस कम मनाया जाता है इसका एंसर आप लोग कमेंट बाक्स में कमेंट करके बताया जाता है चलिए अगला कुस्टन देखते हैं नीमिखित में से किसे देश की पूँजी में सम्मलित नहीं किया जाता फ्रेंड देंदी जी एगा निम्रिक्षिन में से किसे देश की पूँजी में सम्मलित नहीं किया जाता राइट आप्शन होगा ओप्शन सी यानी सड़क फ्रेंड वे संसाधन जो हमें प्राकृत द्वारा प्रदत होते हैं प्राकृतिक पुझी अत्वा प्राकृतिक संसाधन कहलाते हैं वन, जल, योम, खनिज, देश की प्राकृतिक पुझी में समलित की जाते हैं जबकि सड़के प्राकृतिक पुझी में समलित नहीं की जाती चलिए नेस्ट कुश्चन है सौर विक्रण की सबसे मातपूर भूमिका है Friend, question है सौर विक्रण की सबसे मातपूर भूमिका है Friend, right option होगा option C यानी जल चक्र Friend, जल चक्र में सौर विक्रण की सबसे मातपूर भूमिका है सौर विक्रण जल चक्र को चालित करता है और जल का वाश भी करण करता है बर्फ का जल में दुर्वी करण होता है योम जल चक्र हाइड्रोस्फेर में जल की विविन गतविधियों को दर्शाता है प्राकृति में जल चक्र को निम्न परकार से परदर्शित किया जास सकता है So friend, next question है So friend, इसका सीधा से right option होगा Option C यानि नागपूर में राश्टिय प्रयावरल अभियंतर की शोच संस्थान यानि जिसे हम नीरी कहते हैं यह महाराष्ट राज के नागपूर शहर में इस्तित है इसकी अस्तापना 1958 में हुई थी द्यान देजीगा 1958 में केंद्रिये लोग सौस्ट इंजिनिरिंग सौस सस्थान के रूप में वाटर सप्लाई सीवरे स्प्लान इससे संबंदित बीमारियों योम और दोगीक पर दूसर की रोगताम के छेत में शोध योम विकास के लिए की गई थी सु फिरें न्यश्ट कुष्ष्यन है सतत्द विकास के लिए आवTwoशक है राइट अप्शन होगा यानि सभी जैविक विवित्ता का संदक्छळ पर दूसर का निरोध योम नियंत्रळ निर्धर्णता को घटाना प्रिंट सतत विकास के लिए जैविक विवित्ता का संड़ छड़ पर दूसर का निरोध योम नियंतरन तता निर्दरन्था घटाना सभी अविशक है प्राकृत की अपनी सुंदरता है अपनी सीमै है अता हमें चाहिए कि पहले हम प्राकृत को समझने का प्रयास करें उसके बाद अपनी विकास नीतियों का निर्दारन करें सुनेश्ट कुश्यन है पृतिवी शिकर सम्मेलन का आयोजन कहां किया गया था ? राइट आप्शन होगा ओप्शन भी यानि रियोडी चिनेरिया में संयुक्त राष्ट संगद्वारा प्रया और योमसत्त विकास पर पहला पृतिवी शिकर सम्मेलन 1992 में धान्दीजीए का डेट पुष्टा 1992 में रियोडी चिनेरिया यानि ब्राजील में आयोजित किया गया था सफरेंग नेस्ट कुछन नहीं गर्योडी डियोडी गोसला पत्र का शीर्षक शिकर था कि रियोडी डियोडी गोसला पत्र का शीडशक क्या था राइट आप्शन होगा option A The Future We Want सुनेश्ट question है प्रीथिवी के चारों और गैसों के समो को क्या कहते हैं राइट आप्शन होगा option C यानी वायू मंदल पृत्वी के पारित यानी विदमाद गैसों के समूख को वाई मन्दल कहते हैं इसमें नाइट्रोजन, आक्सिजन, कार्बन डाएकसीड तता अन गैसे पाई जाते ही फ्रेंड so next question है वायू एक है फ्रेंट यह बताना है वायू एक है क्या है यह बताना फ्रेंट फ्रेंट यहाँ पर right option होगा option C यानी मिस्रल है ठीक है रासायनिक संग्रिटन के आदार पर पदार्थ को तत्यो योगिक और मिस्रल के रूम में वर्गी करित किया जा सकता है तत्यो पदार्थ का साधार तम रूप है जिसे रासायनिक या भौतिक विद्यों धरा आगे उप्विवाजित नहीं किया जा सकता योगिक ऐसा पदार्थ होता है जिसमें दो या अधिक तत्यो द्रोमान के एक इस्थिर अनुपात में संयोजित होते हैं मिस्रण ऐसा प्रदार्ट होता जिसमें दो या अधिक तत्य या योगिक किसी भी अनुपात में साधारन रूप से मिस्रित होते हैं सुनेश्ट कुश्यन है शुष्क मात्रा में नाइट्रोजन की मात्रा होती है फ्रेंड शुष को हवा में स्वरी यहां पर हवा रहेगा शुष को हवा में नाइट्रोजन की मात्रा होती है फ्रेंड राइट आप्शन होगा आप्शन डी यानी 88% यानी शुष को हवा में नाइट्रोजन की मात्रा जो होती है वो 78% होती है सुनेस्ट कुश्चन है निमलिखित नोबेल गैसों में से कौन सी वायू में नहीं पाई जाती फ्रेंड आपको बताना है निमलिखित नोबेल गैसों में से कौन सी वायू में नहीं पाई जाती यहां फे फ्रेंड राइट आप्शन होगा ओप्शन सी यानि रेडान रेडान जो है यह वायू में नहीं पाई जाती सारे important question friend note करते चलिएगा सुनेस्ट question है अपचे का विचार किस से संबंदित है फ्रेंड यह बताना है अपचे का विचार किस से संबंदित है friend right option होगा option c यानी एक प्राकृति क्रिया जो चटानों को सूच मिकड़ों से विचार से संबंदित है धान देजिएगा कई पार exam में है friend सुनेस्ट question है विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्याले कहां इस्तित है friend आपको पताना है विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्याले कहां इस्तित है right option होगा option है यानी चिनेवा में विश्व मौसम विज्ञान संगठन जिसे हम WMO के नाम से जानते है संयुक्त राष्ट की एक विश्व सक एजनसी है जो प्रतिवी के वाई मेंडल की दशा और वेवार का अध्यन करती है इसे 1950 को विश्व मौसम विज्ञान अभी समय लागू हुआ यानी 1950 डेटे आज रैख कीगा 1950 परेंड UNEP का मुख्याल का हा इस तीत हुआ है संयुक्त राष्ट प्रयावरwn कारकरम यानी उनाइटेड ने नेस अध्यन्स एनवारिमेंटल प्रोग्राम की स्थापना 1972 में हुई थी द्यान देज़ेगा डेट 1972 में UNEP का अस्थापना हुई थी इसका मुख्याल है नहरोबी यानि केन्या में इस्थी थी था है चलिए नेश्ट क्विश्चिन है EPA का फूल रूप है आपको बताना है EPA का फूल रूप है राइट आप्शन होगा ऑप्शन स्री यानि इन्वार्मेंटल प्रोटेक्शन एजन्सी संयुक्त राष्ट अमेरिका की इस ये चंगिये एजन्सी है इसकी अस्थापना 1970 में हुई थी फ्रेंड द्यान देज़ेगा प्रवर्तन से संबंदित है यानि EPA का फूल रूप है इन्वार्मेंटल प्रोटेक्शन एजन्सी सुनेश्ट कुश्चन है NEA का फूरा नाम क्या है फ्रेंड दान्दी जीएका NEA का फूरा नाम क्या है फ्रेंड आपे राइट आप्शन होगा आप्शन बी नेशनल इन्वार्मेंटल ओथर्टी NEA का यानि तातपर राष्टिय प्रयावरण प्राधिकरण से है यद भी इसका फूरा नाम राष्टिय प्रयावरण अपीलिय प्राधिकरण यानि NEA है राष्टिय प्रयावरण अपीलिय प्राधिकरण NEA का गठन मन्यों प्रयावरण मंत्राड़ा के द्वारा किया गया था फ्रेंड सु फ्रेंड नेश्ट कुश्यन है ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्याले कहां इस्तित है फ्रेंड दान दिजिएगा ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्याले कहां इस्तित है राइट आप्शन होगा आप्शन है यानि एमस्ट डर में फ्रेंड ग्रीन पीस इंटरनेशनल एक गैर सरकारी प्रयावरण संगटन है जिसकी कार्याले 40 से अधिक देशों में अस्तापित है और इसका मुख्याले नीदर लैंड के एमस्ट डर में इस्तित है फ्रेंड इम्मीद करता हूँ आपके वीडियो अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छी लगी तो फ्रेंड वीडियो को शेर जरूर करना और जो हमारे नए वीवर्स है हमारे यूटिब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे मिलते हैं नेश्ट वीडियो के साथ तो के थैंक्स बाइ बेस्ट आप लग थैंक्यू बाइ